1.5 डबल ए के दो Electric Cells लीजिए। मेटल कैप वाला हिस्सा सेल का पॉजिटिव टर्मिनल है और उसके विपरीत में चपटे मेटल बेस वाला हिस्सा नेगेटिव टर्मिनल है। इलेक्ट्रिक टेप का इस्तेमाल करके एक सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को दूसरे सेल के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ दें। इसे बैटरी कहते हैं। एक बैटरी सीरीज या पैरेलल में जुड़े दो या उससे अधिक सेल्स का कॉम्बिनेशन होती है। ये कॉम्बिनेशन क्या है? खैर, अगर सेल्स के ऑपोजिट टर्मिनल्स आपस में जुड़े हैं तो हम कहेंगे कि सेल सीरीज कॉम्बिनेशन में जुड़े हैं। हम सरल भाषा में कह सकते हैं कि सेल सीरीज में कनेक्टेड हैं। पैरेलल कॉम्बिनेशन तब होता है जब पॉजिटिव टर्मिनल्स या सेल के नेगेटिव टर्मिनल्स एक साथ जुड़े होते हैं। हालाँकि हम सिर्फ सेल के सीरीज कॉम्बिनेशन में दिलचस्पी रखते हैं। हम रोजमर्रा की जिंदगी में इस सिंगल सेल को बैटरी कहते हैं, लेकिन फिजिक्स में बैटरी एक से ज्यादा सेल का जोड़ होती है। तो ये एक बैटरी है जिसमें एक तरफ पॉजिटिव टर्मिनल है और दूसरी तरफ नेगेटिव टर्मिनल है। हम इस सिस्टम में और ज्यादा सेल्स को जोड़ सकते हैं, लेकिन सुनिश्चित करें कि पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स एक साथ जुड़े हुए हैं। अगर चार सेल्स भी एक साथ जुड़े हों तब भी इसे एक बैटरी ही कहेंगे। चलिए बैटरी के बारे में थोड़ी और बात करते हैं। दो सेल के कॉम्बिनेशन वाली एक बैटरी का वोल्टेज कितना होगा? खैर, अगर सेल सीरीज में जुड़े हैं तो उनकी वोल्टेज ऐड होती है। इसका मतलब है कि इस बैटरी की वोल्टेज 1.5 प्लस 1.5 वोल्ट होगी। ये इन दोनों वोल्टेज का सम है। ये किसके बराबर है? ये 2 टाइम्स 1.5 वोल्ट होगा, जो 3 वोल्ट के बराबर है। तो ये बैटरी एक अकेले सेल के दुगनी ताकतवर है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये बैटरी दुगनी चलेगी। तो इसका मतलब क्या है? हमें पहले ये समझने की जरूरत है कि अलग-अलग यंत्रों को काम करने के लिए अलग-अलग वोल्टेज पावर के सोर्सेस की जरूरत होती है। हमारे टॉर्च में टॉर्च बल्ब को उजागर करने के लिए 3 वोल्ट की बैटरी की जरूरत होती है। इसी वजह से एक टॉर्च में सेल को सीरीज जोड़कर इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको याद हो तो आप टॉर्च में सेल इस तरह से डालते हैं कि विपरीत टर्मिनल एक दूसरे के संपर्क में हो। हमने यंत्रों में इस आकार के बैटरी कंपार्टमेंट को भी देखा है। हम इस सेल होल्डर में सेल कैसे डालते हैं? जी हां, हम स्प्रिंग को दबाकर सेल के नेगेटिव टर्मिनल को अंदर डालते हैं। ये स्प्रिंग किससे बनी है? ये मेटल से बनी है और इसलिए ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती है। इसके विपरीत तरफ सेल का पॉजिटिव टर्मिनल है जो मेटल के संपर्क में होता है। इसी तरह हम दूसरे सेल को भी अंदर डालते हैं। लेकिन क्या सेल्स यहां सीरीज में जुड़े हैं? ये एक पैरेलल जोड़ दिखाई देता है, है ना? क्या ये एक पैरेलल जोड़ दिखाई देता है? जी नहीं, वो एक सीरीज कॉम्बिनेशन में ही है। अगर हम ध्यान से खाली सेल होल्डर के अंदर एक छोर को देखें तो हम पाएँगे कि एक पतली लोहे की तार या एक लोहे की रॉड एक तरफ के पॉजिटिव टर्मिनल को उसके बगल के नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ती है। तो इस तरह कंटेनर के अंदर सेल्स सीरीज में जुड़े होते हैं।